देर रात रामनगर वन प्रभाग तराई पश्चिमी के पतरामपुर क्षेत्र में एनएच चौहत्तर के पास गुलदार का शव मिलने से वन विभाग में हड़कंप मच गया। रामनगर वन प्रभाग तराई पश्चिमी के अंतर्गत पड़ने वाले जिला उधम सिंह नगर के पतरामपुर रेंज क्षेत्र अंतर्गत एनएच चौहत्तर के पास गुलदार का शव मिलने से वन विभाग में हड़कंप मच गया। वहीं सूचना पर मौके पर पहुँची वन विभाग की टीम ने गुलदार के शव को कब्जे में ले लिया है। उसके साथ ही वन विभाग की टीम जाँच में जुट गई है। वहीं मामले में अधिक जानकारी देते हुए वन क्षेत्राधिकारी पतरामपुर ललित आर्य ने बताया कि रात नियमित गश्त के दौरान देर रात एनएच चौहत्तर पर पतरामपुर भगवंतपुर के पास एक गुलदार का शव मिला। उन्होंने बताया कि प्रथम दृष्टि से मौत के कारणों का पता नहीं चल पाया है। गुलदार के सभी अंग सुरक्षित पाए गए हैं। वहीं क्षेत्राधिकारी ने बताया कि शव का पोस्टमार्टम होने के बाद ही पोस्टमार्टम रिपोर्ट में गुलदार के मौत के कारणों का पता चल सकेगा।
हम नियमित गश्त पर थे रात में रूटीन चेकिंग वगैरह में। तो रात को जो है लगभग तीन साढ़े तीन बजे के आसपास में हम भगवंतपुर रोड पर थे या नेशनल हाईवे में तो एक गुलदार का शव मृत पाया गया। जिसको देखने से जो है कुछ मौत के कारण का स्पष्ट पता नहीं चल पाया। गुलदार के सभी अंग सुरक्षित पाए गए हैं। अब डॉक्टरों की टीम द्वारा शव परीक्षण किया जाएगा, उसके बाद ही इसके मौत के कारणों का पता चल पाएगा। अभी विधिक कार्रवाई हम कर रहे हैं इसमें।